Very good morning students, I am your teacher from Premchand Memorial Public School So students, आज की class में हम English पढ़ेंगे और English में हम क्या पढ़ेंगे? Small letters, है ना? Small letters हम लिखना सिखेंगे ठीके बच्चों, तो start करते हैं तो बच्चों ये क्या है? K K for kite Hold the string tight So students, अब हम लिखना सिखेंगे K पहले board पे देखिए K लिखने के लिए सबसे पहले अपनी English notebook निकालनी है उसमें एक straight line खीचनी है Standing line कहते हैं इसको, है ना? उसके बाद सबसे top वाली line से एक landing line बनानी है Then एक और landing line बनानी है जो की left to right जाएगी Like this ये small letter नहीं है, ये capital letter है ये revision के लिए ठीक है अब हम लिखेंगे small letter तो पहले standing line like this Then middle वाले दो लाइनों के बीच landing line बनानी है, same जैसे हमने capital K में बनाया था Like this, very good students एन एक छोटा सा curl अभी देखो copy में कैसे करेंगे हम notebook में Straight line Small letter है ये Straight line, then middle वाले डोनों लाइनों के बीच एक landing line Left to right Now right to left and बीच में एक curve अभी ऐसी दूसरा भी बना लेंगे Standing line Then landing line Then एक और landing line And एक curve अभी हम third one बनाएंगे Yeah, like this Very good students एसी आपको ये नीचे वाली line भी फिल करनी है और एसी आपको अपनी पूरी notebook फिल करनी है Okay students So straight line Landing line And then Second landing line ये भी third one भी हमने ऐसी बना लिया है टोटल हमने six letters बना लिया है कि कहना ऐसी आप पूरी notebook को complete करना है Make sure कि आपका date हमेशा notebook पे हो ठीक है बच्चो Notebook पे date हमेशा होना चाहिए Now बच्चो अब हम पढ़ेंगे L L for lion Lives in den यानी L for lion होता है और वो कुफ़ा में रहता है न L for lemon भी होता है और leaf भी तो बच्चो अब बोर्ट पे देखो कैसे लिखते है Hi मैं हूँ L अभी देखो कैसे लिखेंगे पहले capital L लिखेंगे Straight line Then a sleeping line Sleeping line क्यों? क्योंकि वो line नीचे की तरफ सो रही है इसले ठीक है Straight line Then a sleeping line Now students हम small letter बनाएंगे जो कि बहुत easy है देखो इसमें क्या किया है? इसमें बस एक curl बना दी है नीचे standing line में अब notebook में देखेंगे Straight line Then a small curl तीन लाइनों की बीच में है ना पर हम दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं और वो बहुत ही easy तरीका है Look नीचे से उपर तक एक curvy line बनानी है Then उसको फिर से cross कर देना Like this Okay Two steps में बन जाएगो One, two One, like this Two One, two Very good Date इस page पर भी डालना है आपको Yeah, very good Like this Okay, अब पूरा page आपको ऐसी फिल करना है Now students, यह क्या है M M for monkey jumping on the tree Monkey trees पर jump करता है न M for mat भी होता है M for mug भी होता है M for mango भी होता है Hi, I am M अब कैसे लिखेंगे M को पहले capital M लिखते है एक straight line Then हम बनाएंगे V देखो कैसे बना रहे है V इसमें direct नहीं बनाया है पर आप simply V भी बना सकते है न उसके बाद एक और straight line, standing line कहते है इसको अब small M बनाएंगे हम एक छोटा सा tail होगा थोड़ा सा turn होगा tail जादा नहीं and then एक ultra U बनाएंगे और then तूसरा ultra U बनाएंगे है न वैसे हम U उपर की side बनाते हैं इसमें नीचे की side बनाएं आप notebook में देखिए tail then U and second U like this अभी देखो कैसे मैंने पूरा फिल किया ऐसे like this easy है बहुत easy है आपको बस ध्यान से देखना है ठीक है okay look tail then first U then second U यह उल्टा है न opposite side है like this again very good अब ऐसी पूरे copy को फिल करना है आपको ठीक है students so जो मैंने आज क्या-क्या कराया आपको हमने क्या है K for kite L for loyan and M for mango या फिर M for monkey है न तो इसे आपको अपने notebook में करना है बच्चो और notebook में जब worksheet जाएगी तबी करना है bye bye have a nice day okay आपको इसे में बच्चोप ट्सो नहाँ आपको नहागी तागी